और आप इसे कुछ लोग जानते भी होंगे, जिन्होंने एंजियो शुरू किया है, वो खुद भी एक ब्लाइंड है, तो अगर एक ब्लाइंड आदमी हिम्मत कर सकता है, एक एंजियो खोलने की, और उन सारे लोगों को सहारा देने की जो देख नहीं सकते हैं, तो मैं उमिद जो देख सकते हैं, वो लोग उनको दिल खोल के अपनी सहायता देंगे। देवेंद्र सेंग वो प्रमोत कुमार द्वारा सुन्दर कांट जैसे धार्मिक अनुस्छान का भव्वे आयोजन किया गया। दिश्चिबाधित छात्रों ने ब्रेन लीपी से सुन्दर कांट पढ़ते हुए, अपनी मधुर आवाज में भजन कीरतन द्वारा सबको मंद द्रमुक्त किया। इस आयोजन की मुख्या आतित्री के रूप में महरोली निगम पार्शत आरती सिंग यादव जो कमेटी चेर्मेन है आयोजन में शिर्कत की। उन्होंने मीडिया समक्षाती सुन्दर तरीके से हुए, इस धार में कारक्रम की भरपूर प्रशंसा करते मेरे पास जब या आमंतरन आया तो मैं बहुत अचम्भिती कि दिश्ची बाधित सुन्दा कांट का पाट कैसे कर सकते हैं। लेकिन यहां अकर मैंने देखा ये दिव्य जोती पारदर्शी लोग अपने मन की अति सुन्दा दिश्ची से हम आखों वाले लोगों से कई गु योगी बनते हुए इने पंगू, बेचारा, असहाय, अंधा, निर्बल, शब्दों से कमजोर ना करके इनको सबल बनाते हुए समानता अधिकार तहत राज्च के हरकारे में योगदान देने हेतु बनाए। यह हमारे समाज का अभिन अंग हैं। मुख्य अंग को अलग करक हम और हमारा देश कभी भी संपोन रूप से विक्सित तो क्या स्थाय रूप से खड़े भी नहीं हो सकते। संस्था अधक्ष देवेंद्र अनुसार हमारी संस्था में जादत अच्छात्र जो हरकारे में निपुन हैं। हम इन कालक्रमों के माध्धम से उनकी प्रतिभा को उभारते वे अग्रसारित करने के लिए प्रासरत हैं। इसके लिए हमें समाज के सहियों की अंतर्त आवशकता है। उपाध्यक्ष प्रमोत कुमार ने कहा पिछले वर्ष अंधि महा विद्याले से चात्रों को अकारन ही दिल्ली सरकार द्वारा बहार निकाल दिया गया थ और हमारे दिश्ची बाधित चात्र रोड पर भटक रहे थे तब हम इनको अपनी ट्रस्ट में लेकर आए। लेकिन मेरी सरकार से यह मांग है यदि विधा आश्रम अनाथ आश्रम बन सकते हैं तो दिव्यांग आश्रम क्यों नहीं बन सकता। जरूरी तो नहीं कि हर दिश खोल कर बेरुजगार दिश्ची बाधितों को स्वें रोजगार हेतु बनाते हुए और सहाय से सहाय बनाए। उन्हें किसी ना किसी माध्यम से आगे बढ़ाया जाए। इस धार में एक अनुस्चान का अंतिन चरन भंदारे के साथ संपन हुआ। विकलांगता कोई आप नहीं या किसी भी इंसान को कभी भी किसी भी उमर में हो सकती है। शरील में इक अंग की कमी होने से कोई इंसान कमजोर नहीं हो जाता। हेडलाइन से इंडिया टुडे से अनामिका जहा के साथ अनीता गुलेरिया की रिपोर्ट। यह अनुद्धर परमौत मवाद और दविंदर सिंग्ग। दोनों ने मिलकर यह सुंदर कान का आज यह आयोजन रखा है। और इसमें उन्होंने आर्थी सिंग्ग और हमारे सारे सायोगियों को बुलाया है। आप देख सते हैं हमारे पीछे सुंदर कान का स्टेश इनके जो भी दौए हैं बगवान चल्दी पूरी करें। अब हमारे साथ बर्मोत जी हैं जिन्होंने यह आयोजन रखा है। हम उनसे जानते हैं कुछ इनके इस प्रोग्रम के बारे में। बर्मोत जी आपने यह प्रोग्रम के रखा है, क्या सोच कर रखा आपने यह प्रोग्रसाइब झेज़े स्थूदेंने कुछ फ्रोग्रम करने आता हुआ है। कि हमें अच्छा कुछ रहने को आवास मिले जो कि इस सभी प्लाइमों को एक ऑस्टल टाइप में मिले जैसे कि इसका हमें किराय ना देना पड़े और भी बहुत सारे समस्याएं हैं पढ़ने लिखने के लिए जो मैटेरेल उपलब्द हमें नहीं हो पाता है वो भी हमें सरका पूरी करेगी और हमारा ओंदेश यह है कि हमारा ये पहला प्रोग्राम है और पहला प्रोग्राम हमें चाहत हैं कि हमारे संसा काफी अच्छी चले आप सब कर सहीग ema हमारे जो समस्या हैं वो उन पे पूरी गौर दी जाएगी यही मैं ज्यादा कुछ ना कहते हुए यही सब इनी सब्सक्राइब के साथ परमोची हम यही दूआ करते हैं कि सरकार आपकी वो सारी जरूरतों को पूरा करें जो आप चाहते हैं आए दविंदर सिंग जी से मिलते हैं दविंदर जी आप बताएए सब्सक्राइब के बारे में जाते हुए सब लोग हमार स्वयोग करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें इस बड़े लड़के रहते हैं तो यह लिड़के बहां से हटाएगा थे तो मैं सोचा जाए इसे मिली कि हमारा एक होश्टल ता अंध महाविद्जा ले वहाँ पर होश्टल चल रहा था और जो कि डाशन पर चल रहा था तो किसी कारण वरस उस होश्टल से सभी वख्यों को निकाल दिया गया और हमें लगा कि सभी जो हमारे साथी हैं क्योंकि मैं खुद प्रमोत कुमार उस होस्टल से पास आउट हूँ और आज मैं पिछले छे वर्से इंडिन डेलबे में कारे रहत हूँ और मेरे बहुत सारे साथी अलग-अलग डिपार्टमेंट में कारे रहते हैं तो हम सब ने मिलके ये वीड़ा उठाया कि हमारे जो साथी रोड ने पर बटक रहे हैं जो होस्टल से निकल चुके हैं हम उनको सहारा ने क्योंकि वह में सहारा ने गुए हां किरायी बी काफी जाता लगा तो वहां से भी हमने यहां सिफ्ट किया हलाई किराय तो हमारे लिए 10,000 रोग मांजारो सभी कोई भी किरायो हमारे लिए बहुत कटी ने दे पाना क्योंकि हम सभी को मिलकर यह सब करना है इसलिए मैं सरकार से यह मांग करता हूं कि सरकार हमारी जल्द जल्दी समस्यां को सुन पूख चुकि है उनके लिए भी विवह सकार अपने कदम उठाए और उनके लिए भी कुछ एसा खोले कि उनका टाइम व्यतित हो जाए और सभी लोग अपने हमारी संथभा है जो एक्जाम परिक्षा के तैयारी भी कर रहे हैं और कुछों की नौक्री लग भी रही हैं और कुछ तयारी प्रिपारिकंशन 뭘 कर गर रहे हैं ? यही सारह हमारे उत्यश है, सुनकर हमारे टरईशन के हमें एक्सपिरेशन यही से बिली कि हमारे आस़ा यह शाहरा जोंहुथ हमारे सब्धाथ . याही सब पाहना चीने होता है पूरे दिल्ली में अलग अलग शेत्रों के अलग अलग है तो मैं महरूली से निगम पार्शा दूँ यह बहुत खुशी की बात है अभी आप जैसे यहां पर आया आपने अपना सयोग दिया आपको क्या लगता यह संस्ता के बारे में जिन्हों ने यह शुरू किया है वो तोटी सी बात कहूंगी जो मैं मंच से नहीं कह पाई यह देख नहीं सकते हैं पर यह जब भी देखते हैं तो सुंदरी देखते हैं अपकी अपनी मन की आँखों से सुंदरता देखते हैं और दुनिया के चुत्रण जो इनके मन में होता है वो सुंदरी होता है आप यह सु अपने शक्ति बनाया है और आज उस शक्ति के बल पर यह सुंदर कान का आयोजन यहां पर कर रहे हैं और इसके लिए मैं इनकी प्रोग्रेसिव जो प्रोग्रेसिव ट्रस्ट फॉर ब्लाइंड है इसको बहुत सारी शुपकामनाई देती हूं और हर प्रयास हर संभव जो मु किस तरह से सपोर्ट करेंगे मुझे अशा लगता है कि अभी के जो सिच्वेशन हमारी अभी जो चल रहा है जिस तरह का वातावरण है हर नाकरिक चाग्रों का हर व्यक्ति मदद करता है और यह स्वें भी इतने सक्षम है कि ठीक है एक सेंस काम ने कर रहा है लेकिन इनका सि आपके माधम से जो लोग मुझे देख रहा है उनसे भी यही विंति करूंगी कि हमसे जो संभाव मदद हो सकती है हमें लोगों की करनी चाहिए इनकी शक्ति बनना चाहिए इनकी शक्ति में हमें इनका साथ देना चाहिए यहां असल में क्या है कि मेरे यह सब प्राह मेरे विद्यार्थी रहे हैं तो उनका ऐसा आयोजन है तो बहुत स्वावाविक है कि मुझे तो अच्छा ही लगना है हमें कोई संदे नहीं है आपके क्या शोक है दीनिश मेरे मैं म्यूजिक सुनना सीक्षा गटार बजाना और गेटार के साथ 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 सिंगिंग करना और साथ-फा खेंज गेम्स भी खेलता हूं तो वैसे जादा इंटर्स पूरा मेरा म्यूजिक मेंता रहाए आपको लगते हैं यह शॉक सिखने को मिला फिर गिटार सेहने के शॉक था तो अभी गिटार सीख रहा हूं और चोटे-चोटे प्रोगराम करने के लिए एक अकैडमी हैं वहां से प्रोग्राम करे जाते हैं आप देव सकते हैं दिनेश के वो शौक है जो हम सब के भी नहीं है मैं पूरी दुआ गरती हूपर वाले से कि इनके शौक जल्दी पूरे हो हैटलेस इंडिया टूडे से रेखा सच्टे झाले से रेखा सकते हैं